अगर आप ये दोनों इक्वेशन समझ लेते हैं, ये दोनों सूत्र समझ लेते हैं, तो आप जिंदगी में दुकानदारी के अंदर कहीं भी नहीं अटकने वाले। तो सबसे पहला सूत्र है कितने रुपए का देना है और वस्तु का भाव। नमस्कार दोस्तों, kirana vyapariyon को अक्सर एक चीज़ की बड़ी दिक्कत होती है, खासकर यंग जनरेशन को ऐसी बहुत प्रॉब्लम होती है कि जब वो किसी तरीके की calculation करने लगते हैं तो उनको थोड़ा सा calculation का मेरा मतलब ये नहीं है कि जोड़ करना, मतलब चीज़ों का जोड़ करना नहीं, बल्कि calculation का यहाँ मेरा मतलब है जब कोई व्यक्ति आपकी दुकान पे आके मांग लेता है कि बारह रुपये के चावल दे दो और चावल का भाव होता है पैंतीस रुपये, तो आप उसको कितना चावल देंगे, तो ये बड़ी समस्या आ जाती है। या फिर कोई आके कह देता है कि साढ़े तीन सौ ग्राम चावल दे दो और चावल का भाव है बत्तीस रुपये, तो तब आप कितना उससे रुपए चार्ज करेंगे। तो ये दो कंडीशनें अक्सर हमारे सामने आके खड़ी हो जाती है और कैलकुलेटर से या इन चीज़ों से करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और फटाफट करना होता है, क्योंकि मान लो ग्राहक खड़ा है, भीड़ लगी हुई है, तो हमको ये काम है फटाफट करना पड़ता है। तो इसके लिए मैं आपको दो एक calculation समझाने वाला हूं, तो जल्दी से हम इस बोर्ड के ऊपर आ जाते हैं। बाद में आपको कंप्लीट इसका कैलकुलेटर के साथ में कंप्लीट आपको इक्वेशन करना सिखा दूंगा कि किस तरीके से ये इक्वेशन की जाती है। तो प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जिनको ये प्रॉब्लम होती है calculation करने वाली kirana के अंदर। तो मेरी बात आप शायद अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि जो यंग जनरेशन है, जो नया व्यापारी है kirana का, उनको अक्सर प्रॉब्लम आती है कि हम जोड़ मतलब इसके अंदर किस तरीके से करें। कोई व्यक्ति आके कह देता है कि सौ रुपये के काजू दे दो और काजू का भाव है आठ सौ रुपये किलो, या फिर कोई कह देता है कि सौ ग्राम बादाम दे दो और बादाम का भाव है साढ़े सात सौ रुपये किलो, या डेढ़ सौ ग्राम बादाम दे दो। तो इस तरीके की कंडीशन में हम फंस जाते हैं, यार इसको कैलकुलेट कैसे करें। जिन लोगों को ये प्रॉब्लम आती है ये video उनके लिए है, और जो स्टूडेंट है जो ये चीज़ों को सीखना चाहते हैं ये video उनके लिए भी है। और गाँवों के अंदर ऐसी प्रॉब्लम होती है कि आप कोई ऐसे दुकानदार को जानते हो यार जो यार अक्सर ठग लेता है हमें, तो वहाँ भी जाके आप इस तरीके की इक्वेशन का यूज़ करके अपनी जो दुकानदार हमें सही रेट दे रहा है या सही भाव या फिर जो सही वस्तु का जो वजन दे रहा है, तो उसकी सारी इक्वेशंस आप कैलकुलेटर पे आसानी से कर सकते हैं। तो मैं इसका जो रियर कैमरा ओपन कर देता हूं, उसके बाद में आपको कंप्लीट इसकी सिचुएशन समझाता हूं कि किस तरीके से आपको ये दोनों इक्वेशन को हल करना है। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि हम धीरे-धीरे इस तरीके से kirana vyapariyon के लिए मतलब एक छोटे-छोटे सीरीज बनाएंगे। जैसे आज मैं ये video बना रहा हूँ calculation की व्यापारियों के लिए, grocery store हो गया या जो भी नॉर्मल store होते हैं। फिर हम kirana vyapariyon की शब्दावली के बारे में बात करेंगे। जैसे शब्दावलियाँ होती है कि पाव कितना होता है, सवा पाव कितना होता है, तीन पाव कितना होता है, तो मतलब ये इस तरीके की चीज़ें पुराने लोगों को समझ आती है, नए लोगों को समझ नहीं आती, तो उसके ऊपर भी बात कर, बात करेंगे। मान लीजिए मैं नया दुकानदार हूँ और मेरे पास कोई पुराना बुजुर्ग आके कहता है कि यार सवा पाव चावल कर दो, तो मैं कितने चावल उनको दूंगा, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। अगर आप ये दोनों इक्वेशन समझ लेते हैं, ये दोनों सूत्र समझ लेते हैं, तो आप ज़िंदगी में दुकानदारी के अंदर कहीं भी नहीं अटकने वाले। तो सबसे पहला सूत्र है कितने रुपए का देना है और वस्तु का भाव। मान लीजिए कोई व्यक्ति आपके पास आके कहता है कि मुझे पंद्रह रुपए के चावल दे दो, मतलब कितने रुपए का देना है, पंद्रह रुपए का, और चावल का भाव है पचास रुपये, तो भाव को नीचे रख देना है। और इसी चीज़ को हम कैलकुलेटर में निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कैलकुलेटर के अंदर ऊपर लिख देंगे पंद्रह, नीचे की तरफ भाग पचास, तो आ गया पॉइंट तीन, मतलब तीन सौ ग्राम, पॉइंट तीन, मतलब हमें पंद्रह रुपए के चावल देने हैं पचास रुपए के भाव से, तो वो चावल का वजन आ जाएगा तीन सौ ग्राम। तो आप जो इलेक्ट्रॉनिक कांटे वगैरह हम यूज़ करते हैं तो हम सबको पता है कि पॉइंट तीन किस तरीके से यूज़ होता है, दो या पॉइंट दो सौ पचास किस तरीके से यूज़ होता है। अब एक और अपने थोड़ा बड़ा देखते हैं इसको, और मान लीजिए कोई व्यक्ति आपकी दुकान पे आके कहता है कि मुझे बहत्तर रुपये का, उसके पास मान लो कोई ऐसी कंडीशन हो गई है, सौ रुपये थे, सौ में से अट्ठाईस का उसने सामान ले लिया और बहत्तर रुपये बच गए। अट्ठाईस का सामान लेने के बाद बहत्तर रुपये बच गए। बहत्तर रुपये बचने के बाद उसने कहा बहत्तर रुपये की मुझे चीनी दे दीजिए। अब आप बहत्तर रुपये की चीनी का calculation कैसे करेंगे, तो आप बहत्तर रुपये कितने का देना है, बहत्तर रुपये भाग चीनी का भाव चालीस रुपये। तो हम दोबारा कैलकुलेटर पे देखते हैं, तो ऊपर लिख देंगे बहत्तर भाव चालीस, तो ये आ गया एक किलो आठ सौ ग्राम। तो चीनी हमें देनी है कितनी, एक किलो आठ सौ ग्राम। बिल्कुल आसान सी calculation है, कहीं भी फंसने की जरूरत नहीं है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। बहत्तर रुपये की चीनी देनी है, भाव है चालीस रुपये, तो एक किलो आठ सौ ग्राम। इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको कोई कहीं भी दिक्कत नहीं आनी, कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। और एक और हम देखते हैं, थोड़ी सी टिपिकल कंडीशन आ जाती है। मान लो उस व्यक्ति के पास सैंतीस रुपये है और वो कहता है कि मुझे सैंतीस रुपये की चीनी दे दो और भाव है चीनी का चालीस रुपये। अब हम इसको करते हैं तो किस तरीके से करेंगे, आप देख लीजिए, सैंतीस थर्टी सेवन भाग चालीस, ठीक है। अब आ गई नौ सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। तो आपको उसको चीनी दे देनी है नौ सौ पच्चीस रुपये। जब ये ये कंडीशन आती है, काफ़ी बड़े calculation के अंदर आ जाती है ना, तो हमें जो नौ सौ पच्चीस ग्राम, सॉरी नौ सौ पच्चीस ग्राम चीनी देनी है, तो इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। मान लीजिए ये कंडीशनें आ जाती है ड्राई फ्रूट के अंदर। मैं ड्राई फ्रूट के बारे में आपको बता दूं। ड्राई फ्रूट कोई आके कहता है कि मुझे दो सौ पच्चीस रुपये के काजू दे दो, ठीक है, और काजू का भाव है आठ सौ रुपये। रैंडमली बता रहा हूँ, कोई ज़रूरी नहीं है काजू का भाव आपके मार्केट में ये भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम दिखाऊं, मैं आपको दिखाऊंगा 225 भाग 800, तो यहाँ पे आ जाए दो सौ इक्यासी ग्राम, ठीक है, आप देख लें दो सौ इक्यासी ग्राम आ गया है। तो आपको यहाँ पे लगभग 280 ग्राम काजू दे देने हैं उसको। दो सौ इक्यासी ना करें, 280 करें, मतलब ऊपर का जो खर्चा होता है जो कुछ पॉइंट ग्रामों में होता है वो अपनी तरफ रखें। मान लो कहीं पे 132 ग्राम आ गया तो 132 ग्राम की जगह 130 ग्राम ही रखें। इस तरीके से आप करेंगे तो आपकी दुकानदारी के अंदर आपको हर तरीके का मुनाफा होगा, क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ें अपनी तरफ से भी उनको दे देते हैं, थैली वगैरह है जो भी है। तो पहला calculation आपको समझ आ गया, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट्स में लिख के बता दें। अब दूसरी calculation है कितना देना इंटू वस्तु का भाव। तो आप देखिए कितना देना है और वस्तु का भाव क्या है। मान लो कोई आके कह, कह देता है मुझे 750 ग्राम, ठीक है, मुझे 750 ग्राम चाहिए चावल, ठीक है, और ये हमने यहाँ पे 750 ग्राम कर दिया और वस्तु का चावल का भाव है बत्तीस रुपये, तो कितना होगा? ये भी प्रॉब्लम हो जाती है, साढ़े सात सौ ग्राम और बत्तीस रुपये का कैसे calculation करें? तो आपको क्या करना है, पॉइंट सात सौ पचास इंटू बत्तीस ऐसे करेंगे तो आपको देख लो चौबीस रुपये के चावल हो गए। वो सीधा हिसाब है, आप उससे चावल के चौबीस रुपये चार्ज कर लेंगे। एक और देखते हैं, कोई कहता है किसी पंडित जी ने कहा है या किसी व्यक्ति ने कहा है कि तीन सौ पैंसठ ग्राम सामान, मान लीजिए काजू, तीन सौ पैंसठ ग्राम काजू दे दीजिए आप, तो तीन सौ पैंसठ ग्राम उन्होंने एक फिक्स रेट एक चीज निकाल ली, तो आपको क्या करना है, तीन सौ पैंसठ इंटू आठ सौ। तो दोबारा दिखाता हूं मैं आपको, तो आप पॉइंट तीन सौ पैंसठ इंटू आठ सौ करेंगे तो दो सौ बानवे रुपये आप उससे ले लेंगे। सीधा हिसाब है, बिल्कुल आसान सी calculation है। दो सौ बानवे रुपये आप कह देंगे कि हमें आप दे दीजिए, ठीक है। सिर्फ दो calculation से आपकी दुकानदारी एकदम परफेक्ट, फटाफट कैलकुलेटर के ऊपर कर लेंगे, कहीं दिक्कत नहीं आती। एक कंडीशन और आती है कि <clears throat> कई बार ग्राहक है वो चीज़ वापस ले आता है हमारे पास में, हमें कहता है कि मैं घर पे कोई चीज़ लेके गया था, चाय पत्ती लेके गया, तो चाय पत्ती का भाव था कितना, तीन सौ साठ रुपये, और चाय पत्ती लेके गया, घर वालों को चाय पत्ती पसंद नहीं आई तो आठ सौ पैंतीस ग्राम चाय पत्ती वो वापस ले आया, ठीक है। इसको हम इरेज कर देते हैं।
मेरे पास अभी डस्टर अवेलेबल नहीं है, तो 835 ग्राम चाय पत्ती वापस ले आया और चाय पत्ती का भाव है 360 रुपये और वो कहता है कि मेरे को पैसे वापस दे दीजिए। तो आप क्या करेंगे, सीधा सा 835 गुणा 360, तो आप उसको सीधा सीधा 300 रुपये वापस दे सकते हैं। बिल्कुल आसान सा, बिल्कुल ही आसान जो इक्वेशन है, कहीं समझने में कोई दिक्कत नहीं है। तो आप उसको आठ, अ, तीन सौ रुपये वापस दे देंगे। पॉइंट छः ऊपर है तो उसको अपना प्रॉफिट समझ के रख लीजिए। तो इस तरीके से आप उसे पैसे वापस दे सकते हैं। दोस्तों कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी दो इक्वेशन से आप जो पूरी दुकानदारी का हिसाब रख सकते हैं, किस तरीके से कितना व्यक्ति को चीज़ देनी है, कितना वजन देना है, कितना पैसे लेने हैं। तो यही दो मेन चीज़ें होती है दुकानदारी के अंदर। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? इसी तरीके के जो एजुकेशन वाले हैं, मतलब एक व्यक्ति ने मेरे को कमेंट किया था कि सर कोई ऐसा वीडियो बनाए जो एजुकेशन में हमारे काम आए, तो ये वीडियो हर तरीके के व्यक्ति का काम का है। आप किसी की चोरी पकड़ना चाहते हैं, कोई आपसे ठगी कर रहा है, तो इस तरीके से आप कोई calculation कर सकते हैं। कोई चीज़ का, मान लो गेहूं का, चावल का या कोई चीज़ का भाव निकालना चाहते हैं तो इस तरीके से निकाल सकते हैं, वजन से भाव निकाल सकते हैं। तो ये बहुत सारा मतलब बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, समझने की ज़रूरत है थोड़ा सा, और ये सब आएगा आपको प्रैक्टिस से। आपको ये दोनों सूत्र आपको अपनी कॉपी में राइट कर लेने हैं और आपके दुकान पे जो भी चीज़ें हैं उनको देख देख के आपको वो उसका calculation करता रहना है बार बार। जब आप कम से कम दिन में 10, 15, 20 बार कैलकुलेट करेंगे, उसके बाद में आपको सही तरीके से चीज़ों का रेट निकालना आ जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगले video में दुकानदारी की शब्दावली के ऊपर हम वीडियो बनाएंगे और आप भी अगर आपको कुछ शब्दावलियाँ पता है, वैसे तो शब्दावलियाँ चली गई, बहुत पुरानी चीज़ें हो गई, फिर भी आपको कुछ पता है तो कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।